मंगला भवन आमंगला हारी द्रवाउस दसरत अजीर दिहारी जैराम जी की बहुत दिनों की चाहती आप सबसे मिलूँ बातें करूँ अब कहा करें जीवन मरन का चक्र ऐसा है कि मुझको बिठा के रखाए उस पार आज मैंने बिचार किया कि चलो तो आगए यहां आप सब के बीच तो मेरा नाम है तुलसी कुछ लोग तुलसी दास कहके बुलाते हैं तो कोई कोई गोस्वामी तुलसी दास भी कहते हैं लेकिन मैं मैं केवल तुलसी हूँ दास तो मैं बस राम जी का हूँ भगवान राम ने जिस डगर पर चलाया चल पड़े लिखवा लिया अपना चरित तो लिख लिया ए मनसुखा ये मनसुखा बड़ा विचित्र प्राणी है दिन भर मंदिर में बैठा तंबूरा बजाता रहता है कभी-कभी यूही गुन-गुनाता भी है पर टेर लगाता है तो किसी पक्के राग-रागिनी में आज सुभा सुभा मनसुखा ने अहीर भैरो के सुर छेड दिये पगला है बिचारा पर सुर बड़े अच्छे लगाता है कोमल निशाद से कोमल रिशब की मींड खीशता है तो लगता है कि आत्मा को निचोड रहा हो सीयराम मैं सब जग जानी करण प्रणाम ओ करण प्रणाम जोरी जुग पानी का है न बुढ़ा गए है भाई याद नहीं रहता का कह रहे थे और का कहना है याद रहते हैं तो बस राम जी और मा जान की ऐसा कब से हुआ कहना कठिन है छुटपने से ही ऐसा होता रहा है कि राम जी का नाम सुना तो रोमांच हो जाता था आठों पहर बस उन्हीं का ध्यान लगा रहता था उनका वो सुन्दर सलोना रूप वो तेज वो दीप्ती और वो मुस्कान जैसे सुर में भीगी कोई वीना अचानक जंकृत हो जाए हमारी दशा बड़ी बिचित्र थी क्योंकि हम तो उड़ते बैड़ते थे राम जी के साथ खेलते गूते थे उनके संग जो देखा वही लिखा छोटे से राम लला एक दिन आये और उंगली पकड़ के हमको अपने संग ले गए अयोध्या जी माता कौशल्या कैकई और सुमित्रा अपने पुत्रों को खिला रही थी लक्ष्मन जी बैठे थे पालती मारे और भरत जी घुटने के बल चल रहे थे और शत्रुगन भीया उनकी पीचे पीचे छाया की तरह भाग रहे थे और हमारे राम लला ठुमक ठुमक कर चल रहे थे दश्रत के नैन मनी सारे महल को अपनी पैजन से गुंजा रहे थे सूर्य वन्ष कुल दीपक का वर्णन कौन कर सकता है तभी भगवान ने मुस्कुराते हुए मुझे दीखा तो मैं गापड़ा धुमकी चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया थुमकी चलत रामचंद्र धुमकी चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया धुमकी चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया थुमकी चलत रामचंद्र राम लला की तो बात ही न्यारी है राजीव नयन कजरारे उमडते बादलों से सघन केश और वो नील वर्ण की आभा मानो सारे संसार के विशतत्व को स्वयम ग्रहन कर हमें अमरित प्रदान कर रहे हूँ आज इतने युगों के बाद सोसता हूँ तो कुछ-कुछ समझ में आता है आप लोगों को देखता हूँ तो बड़ी खुशी होती है दुख भी होता है खुशी इसलिए कि राम जी ने आपको कितनी सुख संपधा दे दी और दुख इसलिए होता है कि इतना सब कुछ होने के बाद भी आपको संतोश नहीं है आप भी सोच रहे होंगे कि बुढ़व बग-बग बहुत करता है अब भीया आज का एक दिन मन खिन्न मत कीजिएगा देखिए राम जी से बहुत बोल-बोल कि ये एक दिन मांगे हैं देखिए मैं बहुत डरता हूँ डरता हूँ क्योंकि प्रेम का भूखा हूँ अरे डरता हूँ तभी तो हनुमान चाली सालिक डाली डरता हूँ क्योंकि आप से बस प्रेम चाहता हूँ कहते हैं हमार जनम माज से पांसो साल पहले राजापुर गाओं में हुआ पिताजी का नाम था आत्माराम दुबे और मैया का नाम था हुलसी ऐसा लोग बतावे कहते तो ये भी है कि अमंगल लक्षत्र में पैदा होने के कारण हमको अनाथ छोड़ दिया गया और एक भिखारन ने हमको पाला हमरा पहला नाम रहा राम बोला अब इस अभी तिहास फितिहास छोड़ भी दे तो नाम हमार बहुत गजब का रहा राम बोला फिर गुरु ने नाम रखा तुलसी और इक इर्पा तो राम जी की ही है कि उनके दास का लिखा लोग पूजा के स्थान में रखते हैं भगवान भी बहुत अनूठे हैं खुद छोटे बन जाते हैं और भगत को बड़ा बना देते हैं खुद तो पुल बांध के जाते हैं और हनुमान जी से समुद्र कुद्वा देते हैं साहिब ते सेवक बड़ो जो निज धर्म सुजान साहिब ते सेवक बड़ो जो निज धर्म सुजान रामबान भी उतरे उदधी नाम भी गए हनुमान बाद में हम बस गए थे आकर के काशी में राम जी ने प्रेरना दी के रमायन लिख लो हम बहुत डरें अरे भगवान जी का चरित और हम लिखें लेकिन जीना कठिन हो गया सोए तो राम जी दिखें अरे चलते फिरते उन्हीं का दर्शन हो जाए एक दिन तो हनुमान जी से लड़ाई हो गई हमारी मैंने कह दिया देखो बजरंग बली यह दिन रात हमको परेशान मत करो भाई किसी और से लिखा लो भाईया अरे कासी नगरी में पंडितों की कमी है का लेकिन हनुमान जी ने राम जी को नहीं छोड़ा तो हमको का छोड़ते एकदम समझा के ही दम लिया आप तो पक्का सोच रहे होंगे कि बुड़हू सठिया गया है अब भाईया आप से मरने के बाद तो असत्ति नहीं बोलेंगे यह जो बजरंग बली है न हमरे आराध्य थे हमरे सखा हमरे गुरू दिन रात का उठना बैठना था हमारा अब आपको मानना है तो मानिए नहीं तो हमने मानस में लिखा ही है आजिन के रही भावना जैसी प्रभु मूरत तिन देची तैसी बिन बिस्वास भगती नहीं तैही बिन द्रव ही ना राम राम कृपा बिन सपने जीव ना लह बेश्राम बस राम जी की किरपा से मन में अजबान भी चलने लगी सोते थे काशी में और जागते थे अयोध्या जी में डुपकी लगाते थे गंगा जी में और तैरते थे सर्यू जी में बाबा विश्वनात का दर्शन करने जाते तो राम लला हमें वहां निहारते मिलते एक तरफ तो हमार दशा ही बिचित्र हो गई थी अब दूसरे बजरंग बली खूब चिढाते हमको कि अब बच के दिखाईए राम जी से एक दिन तो जम के गुसा आगए हम तो लगे मिनोती करने मैंने कह दिया देखो बजरंग बली इस शंकर भगवान की नगरी है जब तक शांत बैठे हैं कहीं हमका गुसा आगया ना तो फिर मत कहना बजरंग बली छोटे बच्चे की तरह दोनों कान पकड़के हमरे सामने आके बैठ गए बोले गुसाई जी हमका छिमा कर दो उनकी वो मूरद देखी तो अमार तो हसी छूट गए आगे बढ़े और बजरंग बली को गले से लगा लिया उनका स्पर्ष हुआ तो मानु शक्ती का पात हुआ विद्धूत की तरंगे दोडने लगी मा सरस्वती ने मानों मुख में ज्यान की गगरी उढेल दी बजरंग बली ने वहीं पर धीरे से बिठा दिया हमको हम ठगे से वहीं बैठ गए आखों से आनंद के आसू बह रहे थे और वानी वानी बर्वस भूट पड़ी वर्णानामर्थ संघानाम रसानाम छंद साम पी मंगलानांच करतारव वन्देवानी विनायको जागती आखों के सामने भगवान राम की लिलाएं चित्राकार लेने लगी मैं देख रहा था उनको माता कोशल्या की गोदी में मुने विश्वा मित्र के साथ देखा घोर तपोवन में मैया जानकी को देखा पुश्पवाटिका में जनकपुरी में सीता का सोहंबर वो सारे द्रिश्य एक के बाद एक मेरी आखों के सामने नृत्य कर रहे थे और मैं मैं अकेला अमृत्पान कर रहा था तनपुल कि था रोम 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 आंचित था हर द्रिश्य में राम हर नाद में राम हर श्वास में राम सुगंध राम की स्पर्श राम का और मैं गा रहा था मंगल करनी कलिमल हरनी तुलसी कथा रघुनात की गतिकूर कभीता सरित की जो सरित पावन पाथ की प्रभु सुजस संगती भनिती भली होई ही सुजान मन भावनी भव अंग भूती मसान की सुमिरत सुहावनी पावनी आज जब आप सब के सामने अपनी बात कह रहा हूं तो नजाने जीवन की कितनी घटनाएं याद आ रही है आज याद आ रही है रतनावली मेरी पत्नी मेरी अरधांगिनी रतना बड़ी विदूशी थी वो संसकारों की मूरत थी और मैं एक साधरन युवक था पत्नी के सौंदर्य की मदिरा का मतवाला एक साधरन व्यक्ति को असाधारन बनाने के लिए जीवन की बस एक घटना परियाब तो होती है पत्नी माईके में थी और मैं व्याकुलता के वश अपना धीरज खो बैठा निरलज्य की तरह चल पड़ा ससुराल को पहुस्ते पहुस्ते रात हो चली थी मूसलाधार बारिश ऐसी के हाथ को हाथ न सूझे और मैं सम्मो हिस्सा चला जा रहा था नदी में बाढ़ा आई हुई थी उफंती नदी को पार कर रहा था तो एक मुर्दे को नाओ समझ कर पकड़ा और तैरता रहा जब ससुराल पहुँचा तो सब सो रहे थे बारिश में दुमंजले से लटकते साप को रसी समझ कर चड़ गया यववन के मद में मस्त जब अपनी पत्नी के सामने जा खड़ा हुआ तो वो लज्जा और क्रोध से जल रही थी मायके के लोगों के सामने पती का ऐसा निरलज्ज वैवहार उसे अपमानित कर रहा था स्वाभी मान की अगनी में दग्ध उसका वो वाक्य था कि जितना प्रेम और आकरशन तुमको इस हाड मानस के शरीर से है वही अगर भगवान श्री राम से होता तो तुम्हारा भी उद्धार होता और मैं भी आज गौरवानवित होती बस यही एक वाक्य इस एक समवाद ने मेरे पूरे व्यक्तित्व को जगजोर कर रख दिया पत्नी के तिरसकार की अगनी ने मेरे मानस को तपा कर मानो कुंधन कर दिया एक साधरन सा ग्रिहस्त जीवन के परम सत्य का साख्षात कार कर रहा था साधरन से असाधरन की ये यात्रा इतने अल्प समय में तै होगी मुझे मालूम न था अब मैं दूसरा व्यक्ति था रत्ना वली के संबाद के पारस ने मेरी आत्मा के लोहे को मानो स्वर्ण में परिनत कर दिया था रत्ना वली मैं बहुत आभारी हूँ तुम्हारा मेरा सारा पुन्य तुम्हें मिले इस अकिंचन को तुमने क्या से क्या बना दिया जहां राम तह काम नहीं जहां काम नहीं राम कुलसी कब हूँ होत नहीं रभी रजनी एक ठाँ ए मनसुखा अरे कहां हो भाई गया होगा मा दुरगा के मंदिर में मा का बड़ा भगत है हमरा मनसुखा मा कितना अनमोल शब्द है ये बड़ा अभागा हूँ मैं जिस मा की कोक से जन्मा उसको देखा नहीं कभी लेकिन जिस भिखारन ने मुझको मा बन करके पाला था उसका नाम था पारवती अम्मा जगदंबा का ही अवतार थी वो मुझा भागे को बड़ा करने के लिए मानोस्वयम मा दुरगा ने भिखारन का रूप ले लिया थी मा कहते ही मेरी आँखों के सामने बस पारवती अम्मा का ही ध्यान आता है जितना प्यार स्नेह मंता वात्सलि उस भिखारन की जोली से मिला उतना मेरी सगी मा भी मुझे दे पाती इसमें संदेह है वो मुझको अम्मा नहीं कहने देती थी कहती थी तु बामन का पूत है हमका अम्मा ना बोल पाप लगेगा हमका उसी के सिखाने पे पारवती अम्मा बोलता था मैं उसी ने नाम रखा था राम बोला बता दी थी कि बच्पन में मैंने पहला शब्द बोला था राम सो नाम रख दिया राम बोला ए पारवती अम्मा तेरा राम बोला तुझे बहुत याद करता है बच्पन की जो पहली पहली स्मृति मुझे है वो यही कि मैं पारवती अम्मा के साथ भीक मांगने जाता था भीक का अन खाकर बड़ा हुआ चलना सीखा भीक से, बोलना सीखा भीक से, गाना सीखा भीक से बाद में जब राम जी का चरित लिखा, तो लोगों ने आरोप लगाया कि बड़ा घमंड हो गया है तुलसी को अब उनको कौन समझाए, कि भिकारी घमंड करे भी, तो किस बात का घमंड करे और एक दिन मेरी पारवती अम्मा मुझको अकेला छोड़के चली गई राम जी के पास ने ने अकेला ने क्योंकि जब भी मैं रोता था वो कहती थी बेटा बजरंग बली को याद कर वो राम जी के दर्बार में तिरी गुहार लगा देंगे अब बजरंग बली से हमार मित्रता तो पारवती अम्मा ने ही कराई थी और सच मुझ जब जब मुझ पर संकट आया मैंने बजरंग बली को ही स्मरण किया अतुलित बलधामं हेम शैला अभदेहं दनु जवन क्रिसानों ज्यानी नाम ग्रगन्यम् सकल गुण निधानं वानराणाम धेशं रगुपति प्रिय भाक्तम वात जातम नामाम पारवति अम्मा चली गए मैं भी भटकता भटकता चित्रकूट जा पहुँचा छै साल का राम बोला ठका हारा जाके एक चबूतरे पे सो गया सुबह जब चिरिया बोलन लागी तो देखा हनुमान जी के मंदिर के चबूतरे पे सोई रहे हम बस हनुमान जी की शरण मिली तो वहीं पे डेरा लगा दिया हमने बोल दिया बजरंग बली हम यहीं रहेंगे तो हार संग अरे दोनों राम जी के भगत हैं खूब जमें की जोड़ी खूब साफ रखते मंदिर हनुमान जी की सेवा में लग गए धेर सारे बंदर थे वहाँ हनुमान जी की सेना थी तो हम जाय के उनके सेना पती बन गए अब भगत लोग जो चना चबैना बंदरों को डाल जाते सेना पती होने के नाते हम भी अपना हिस्सा उसी में जमा लेते साच कहूं तो उन बंदरों से जितना प्यार मिला उतना तो मनुष्य भी नहीं देता मनुष्य और पशु में यही अंतर होता है मनुष्य प्रेम के बदले में कुछ न कुछ चाहता है पर पशु पशु तो केवल प्रेम करता है और प्रेम ही चाहता है राम जी ने तुलसी को भिकारी तो बनाया लेकिन स्वाभी मान भी भर दिया कूट कूट के वो तो उन बंदरों के प्रेम के सामने ये राम का दास भी दास बन गया वरना अपनी खुपड़िया तो उल्टी ही चलती थी भाई आवत ही हरशे नहीं नैनन नहीं सने तुलसी तहाना जाईये तुलसी तहाना जाईये कंचन बरसत में बरखा रितु आईये सूखी धरा की प्यास मिटाने धूप से कुमलाए पत्तों को उसकी हरियाली लोटाने हर रितु का अपना आनंद है अपना सुक लेकिन जिसके पास घर ना हो सर ढाकने को कोई छत ना हो उससे पूछिये भला बरखा आई ऐसी कि तीन दिनों तक रुकने का नाम ही ना लिया मैं अपनी वानर सेना के साथ उस छोटे से मंदिर में दुपका रहा तीन दिनों से अनका एक दाना नहीं पड़ा था पेट में अत्रिया मू को आ रही थे तब कहीं जाकर के पानी रुका चबूत्रे के उचे हिस्से को पोँच कर वहीं सो गया सो गया या अचे तो हो गया पता नहीं बस सीता राम सीता राम रटते रटते आँख लग गई सुबह हो गई थी सूरज महराज अपने रथ पे सवार निकल पड़े थी मैंने करवट बदली और गुदडी में मूँ छुपा लिया तभी सर पर किसी के हाथ का स्पर्ष हुआ और एक गुरु गंभीर स्वर बेटा कुछ खाओगे आखें खोली देखा एक बूढे महात्मा पास खड़े हैं सफेद केश दाढ़ी बढ़ी हुई और और आखें दिव्यता से चमकती हुई ज्यान के आलोग से प्रकाशित नीत्र ऐसी ज्योती पहली बार दिखी थी उस तपस्वी का स्वर गुंजा कुछ खालो पुत्र तीन दिनों से कुछ खाया नहीं तुमने और ये सारे वानर भी तो भूखे हैं गमचे से बंधी एक टोक्री उन्होंने मेरे गोध में धर दी इसे कहते हैं भूखों का ब्रम्ह भोज लड़ू पेड़े मालपुआ गुड लईया बताशे मैंने और मेरी वानर सेना ने खूब छक्के भोजन किया पेट भरने के बाद महात्मा जी की सुधी आई पर उतो वहां थे नहीं मालिन काकी जा रही थी तो रोक कर पूछा काकी ने बताया अरे बड़े सिद्ध पुरुस है बाबा नरहरी दास इहां ही तो रहते हैं नदी के पच्छिम वाली कुटिया में बहुत बार देखे रही वो कुटिया जानत रहिन की कौनो बढ़का संत तपस्या करत है पर कभू हिम्मत ना हुई के जाग के देखे लेकिन महात्मा जी कोई कैसे पता चला कि हम भूखे है वो भी तीन दिन के संत विटप सरिता गिरी धरनी परहित है तु सबनी के करनी संत रिदाया नवनीत समाना कहा कभिन पै कहाई न जाना दिन बीत रहे थे योहीं एक दिन सोए थे तो नींद में कोई बड़े प्यार से बुला रहा था राम बोला ए राम बोला देखा बजरंग बली सामने खड़े हैं क्यों रे राम बोला पढ़ेगा लिखेगा नहीं मैंने कहा का बजरंग बली का है पढ़े लिखे खूब बज़े में हैं बजरंग बली ने कहा अरे पगले राम जी ने क्या तुझको जाड़ू बुहारने के लिए भेजा है तुझे पढ़ना होगा सीखना होगा तु बड़ा विद्वान बनेगा रे हम अस पढ़े बजरंग बली अईसन ठिठोली तो बस आप ही कर सकत हो अरे भिखारी के बचुआ को सुरसती का पाठ पढ़ाएगा कौन तो बोले यही बताने तो आए हैं हम उजो बाबा है ना बाबा नरहरी दास जाएके उनका चेला बन जा हम पूछे का हमका चेला बन नहीं बो अरे काहे नहीं रे बस जाएके दुई चरण पे मत्था धर दे बाबा ने जो सर पे हाथ रखा तो बन गया तो उनका चेला बस आँख खुल गए ब्राम मुहूर्त था संधी प्रकाश की बेला आकाश के नीले पन पे पहट की दूधिया चाओं पड़ी थी मैं मंत्र मुग्ध सा बाबा की कुटी की ओर चल पड़ा जाकर देखा पदमासन लगाए बाबा नरहरी दास मूर्तिवत लग रहे थी मैं और समीब गया हल किसी ध्वनी सुनाई दे रही थी श्री राम जै राम जै जै राम जाकर के बाबा को दंडवत प्रणाम किया चिरन जीवी भव यशस्वी भव बाबा के मुख से सुर गूंजा हमका चेला बनाई लो बाबा बाबा नरहरी दास हस पड़े अरे हम ना बुलने वाले कौन है रे हमको तो राम जी की आज्या मिली है तू तो है ही हमार चेला मैं मैं डबडबाई आँखों से बाबा को निहा रहा था राम जी अपने भिकारी बेटे पर भी कितने कृपालू है बंदव गुरू पद कंज रिपा सिंधु नर रूप हरी महामोह तमपुंज जासु बचन रभिकर निकर बंदव गुरू पद पदुम परागा सुरू ची सुबास सरस अनुरागा गुरू पद रज मृदु मंजुल अनजन अब क्या था राम बोला के तुम मजे हो गए मंदिर में सखा बजरंग बली और कुटियाम रहे बाबा खूप सेवा करते मन में जो जो प्रशन आते सब जाये के बाबा को भिचारते बाबा भी सारे प्रशनों का उत्तर देते मुस्कुरा करके एक दिन पूछा बाबा ये बजरंग बली तो लखन लला के लिए संजीवनी बूटी लाए रहे ना बाबा ने कहा हाँ तो फिर ये दिन भर पहाण उठाए का है खड़े रहते हैं बाबा ने कहा अरे भाई पता नहीं कब किसको आवश्यक्ता पढ़ जाए राम बोला ये राम विमुख मन है न वो है मृतक समान भक्ती रसकी संजीवनी बूटी मिली तो जीवन पा जाता है मन फिर एक दिन पूछा बाबा ये राम जी को चवदह बरस का बनवास काहे हुआ दस होता बारा होता बीस होता बाबा ने कहा इसके तीन कारण थे पहला जिस स्युहासन पर राजिया भिशेक होना था उसकी चवदह सीड़िया थी दूसरा उस दिन से जिस दिन वर मांगा गया रावन की मृत्यू का दिन ठीक चवदह वर्ष बाद था और तीसरा कारण थी सीता जी मैं चौका का कह थें बाबा अरे हमरी जान की मैया जान की मैया ने राम लला को जब पुष्प वाटिका में पहली बार देखा तो माता भवानी से यही वर मांगा था कि मा मुझे यही स्वामी देना भले ही इसकी लिए मुझे वन में चौदह वर्ष तपस्या क्यों न करनी पड़े मोर मनोरत जान हुनी के बस हुसदा और पुर सब ही के तो ऐसे शुरू हुई हमार शिक्षा दिक्षा बाबा नरहरी दास बड़े विद्वान थे बहुत अच्छी कथा बासते थे रामायन हो भागवत हो एक बार बोलना आरंभ करते तो मानो जिवह पर सरस्वती जी का वास होता पर जो भी भोजन मिलता सब मिलाए के पहले सानी बनाते और फिर खाते मैंने पूछा ये क्या बाबा अरे लड़ू पेड़ा दाल दही चावल सब मिलाए के क्यों खाते हैं तो बोले अरे बगले भरना तो पेट है मैंने कहा और स्वात का क्या राम बोला ये जो जीव है ना बेटा ये सारे पापों की जड़ है कोई जानवर बीमार हो तुमसे कुछ भी खिलाओ वो सूंगेगा भी नहीं पर मनुष्य बड़ा लोभी जीव है मरते हुए आदमी के सामने खीर रगदो तो उटके बैड़ जाएगा खाने को फिर एक दिन बोले चलो अयोध्या जी मैंने पूछा का है बाबा तुम्हारा जनेव संसकार करना है जीवन ग्रंथ का पन्ना उल्टा और बाबा के संग पहुँच गए अयोध्या जी वहीं हमारा जनेव संसकार हुआ मुंडन हुआ बाबा ने ही कानों में गायत्री मंत्र पढ़ा बाबा ने कहा राम बोला जाओ राम जी का असीस ले लो बड़े से आंगन के बीच तुलसी जी के मंडप में राम जी का छोटा सा मंदिर था हम गए साश्टांग प्रणाम किया तो तुलसी का एक पत्ता आके गिरा हमारे सिर पे बाबा ने देखा मुस्कुराए बोले बेटा तेरा कल्यान हो गया राम जी ने स्वयम तुझे असीसा है आज से ये संसार तुझे तुलसी दास नाम से जानेगा तो भाईया ऐसे बन गए हम तुलसी दास नामु राम को कलप तरू कली कल्यान नीवास जो सुमिरत भयो भांगतें तुलसी तुलसी दास अयोध्या से पहुँचे काशी आचारिय श्री शेश सनातन महराज के आश्रम में हमको छोड़ गए बावा आचारिय जी से बोले गुरुदेव अपना शिश्य आपको दिये जा रहा हूँ अब आपको ही ज्यान का दीप जलाना है वैसे तो छोटा बालक है पर राम जी ने इसको विशेश रूप से भेजा है अपना काम कराने को बाबा जब हमको छोड़ के जा रहे थे हमारी हमारी रुलाई फूट पड़ी मैंने बाबा के पाओं पगड़ लिये बाबा हमका पंडित नहीं बनना है बाबा हमका साहत नहीं चलो बाबा ने उठाया बले देख तुलसी तु राम काज करने आया है रे खूब मन लगा के पढ़ना और बाबा चले गए मुझे ऐसा लगा मानो मेरे प्राण बाबा के संग जा रहे हूँ बंदो संत असा जन चरना दुख प्रद उभाया बीच कचु बरना बिचुरत एक प्राण हरी लेही मिलत एक दारून दुख देही आचारिय श्री शेश सनातन महराज के आश्रम में रहने लगे हम कुछ नए मित्र बने हरी नंददास केशव गंगाराम बटे सर सुखिया मन जल्दी ही रम गया फिर काशी नंगरी की तो महिमाही न्यारी है बाबा विश्वनात गंगाजी के घाट संत महत्माओं का रेला विद्वानों का मेला गलियन में सांडों का युद्ध हर दिशा से गूंजता वेद पाठ कहीं बनसी बजाता कोई ग्वाला तो कहीं ठंड़े इचानता कोई मतवाला अभ्यास का क्रम शुरू हो गया संस्कृत का पाठ व्याकरण का पाठ जियोतिश का पाठ अज्यान की कालिमा धीरे धीरे छटने लगी लेकिन सखा हमरे संग बहुत हसी ठिठोली करते राम जी का नाम ले लेके हम ठहरे उल्टी खोबडी के भिन्ना गय बोल दिया कि जौन राम जी हमरे संग हो हमका कौनों बात का डर नहीं बडेसर चिढ़ाते हुए बुला हाँ हाँ अब तो भूत परेद भी ना डरा सके है तुलसी को हमने कह दिया हाँ हाँ भूत परेद से हमें कोई डर ना है बडेसर ने कहा फिर हाथ कंगन को आरसी क्या परसो अमावस की रात है हरी इस चंद्र घाट पे जाए के भूत नाजी के मंदिर में शंक बजाओ तो समझें असल राम जी के भगत हो हमने भी कह दिया ठीक है देख लेना नंद दास ने कहा हमसे तुलसी भाईया सुना है वहाँ अमावस की रात को भूत नाजी के मंदिर में भूत परेद का जमावडा होता है मत जाओ भाईया लेकिन हमने भी कह दिया देखो भाई अब बदा बदी हो गई तो हो गई बहु समझाया हमको हरी और केशव ने लेकिन हम भी नई माने तो नई माने अमावस की आधी रात को उठके चल पड़े हरी चंद्रगाट की ओर बियाबान खुप अन्धिरा गंगाजी चुप चाब बह रही थी सियारों के रोने की आवाज घाट पे आठदस मुर्दे जलते हुए धुक धुकी बढ़ गए एक बार तो मन किया की लोड चले तभी बजरंग बली का ध्यान हो आया जय हनुमान ग्यान गुन सागर जय कपीस तिहु लोक जागर राम दूत अतुलित बल धामा अन्जदी पूत्र पवन सुत नामा महाबीर बिकरम बजरंगी कुमति नीवार सुमति कैसंगी मैं चला जा रहा था शरद रितू की ठंडी हवाएं हाड को चीर रही थी मन भैभीत था भूत से और पाउं कांप रहे थे शीत से बजरंग बली का नाम लिया और गाने लगा सब सुखल है तुम्हारी सरना तुम रच्छक काहू को डरना आपन तेज समहारो आप है तीनों लोक हाक ते कांप है हूट पिसाच निकट नहीं आवें महाबीर जब नाम सुनावें हनुमान चालिसा की सारी चौपाईयां नदी के स्रोत सी फूट पड़ी मन से भै वैसे ही भागा जैसे सूरज भगवान को देखके अंधियारा भाग जाता है पवन तनय संकट हरन मंगल मूरति रूप राम लखन सीता सहित रिदय पसभू सुरभूत बजरंग बली हमार साथ थे फिर काहे का डर मस्ती में पहुँचे बाबा भूतनात के मंदिर खूब शंग बजाया नाच नाच के मंदिर के घंडे बजाये खूब उचल उचल के मथा टेका बाबा के सामने बोला बाबा भूतनात है महादेव आज तुमने ही प्रान बचाये तुमने ही डगर दिखाई है भभूती लगाई माथे पे और गाने लगते शंकर महादेव शंकर महादेव सेवक सूर जाके शंकर महादेव सेवक सूर जाके शंकर महादेव भस्म अंग शीष गंग बैल वाहनाती प्रचंद प्रश्म अंग शीष गंग बैल वाहनाती प्रचंद गोरी अर धांग संग और दांग संग रंग भंग जाके शंकर महादेव सेवक सूर जाके शंकर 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 महादेव इस घटना के बाद मित्रों में बड़ी धाग जम गई हमारी सबसे अधिक प्रभाव पड़ा गुरु मा पर उनका लाणला बन गया था मैं कहती थी तू ही मेरा सबसे प्यारा बेटा है गुरु मा और आचारी जी ने मुझसे सेवा करवानी भी बंद कर दी पूरा समय अब केवल शिक्षा को ही अरपित होने लगा समय का रथ अपनी गती से भागने लगा अब मैं युवक था गुरु कुल का सनातक आचारी जी की मृत्यू के बाद गुरु मा ने अध्यापन का दाइत्व मुझपर साँपा अब हम छोटे आचारी जी बन गय थे ए पहर्वती अम्मा देख तेरा भिकारी बेटा आचारी बन गया है ऐसे ही चल रहा था जीवन तभी काशी में मेघा भगजी पधारे राम रस के भवरे थे राम लला और जान की मैया की चर्चा निकलती तो आशू बहने लगते उनके उनका यश फैला तो नंददास हमको पकड़ के ले गए उनका प्रवचन सुनाने हम जब पहुँचे तो मेघा भगजी कथा बांच रहे थे मुझको देखके जाने का भया की व्यास पीट से उठकर दोड़ते हुए आहे और मुझको गले से लगा लिया भाव विभलो कहने लगे आज मेरी कथा में स्वयम बजरंग बली पधारे हैं मैं तो संकोच से गड़ा जा रहा था पर मेघा भगजी ने मुझको साथ में बिठा लिया बड़े ज्यानी थे जीवन के हर क्षण में राम जी का दरस पाते थे दूई चार दिन में हमार मित्रता ऐसी गहरी हुई के बिना मिले जीवन ही अधूरा लगने लगा पारवती अम्मा ने प्राण फूके थे इस शरीर में बाबा नरहरी दास ने नेत्र दिये थे मुझे पूजी आचारी जी और गुरु मा ने वानी दी थी तुलसी को और मेगा भगजी को पाया तो हृदय के तार जंकृत हुए राम जी ने भी अपने तुलसी का पग पग पर ध्यान रखा तु दयालु दीन हो तु दानी हो भिखारी हो प्रसीद पात की हो प्रसीद पात की तु पाप पुंज भारी मेगा भगजी के साथ तै हुआ कि तीरत करने जाएंगे गुरुमा से आज्याली और निकल पड़े कैलाश मान सरोवर बद्री नाजी केदार नाजी रिशिकेश और हरिद्वार से लोडते हुए मेगा भगजी चले गए काशी और मैं चल पड़ा ब्रिज भूमी की ओर दैव योग से मिल गए नंददास हमको पकड़ के ले गए सूरदास जी के पास कुछ पचासी छ्यासी बरस के रहे होंगे बाबा नंददास ने परिचय कराया तो सूरदास जी कहने लगे कुछ सुनाओ तुलसी भईया मैंने कहा क्या कहते हैं बाबा आपके भजन गागा करके तो बचपन में भीख मांगता था पारवती अम्मा ने सिखाया था कि अच्छा भजन गाने से अधिक भीख मिलती है सूरदास जी हसने लगे ये अच्छी कही तुलसी भईया तुमने इस आंधरे भिकारी का भजन दूसरे भिकारी भी गाते है मेरा मुरली मनोहर भी बड़ा नठखट है ऐसे नाच नचाता है कि बस अब मैं नाचों बहुत गोपार अब मैं नाचों बहुत गोपार काम क्रोध को पहीरी चोलना काम क्रोध को पहीरी चोलना कंथ विशय की मार अब मैं नाचों बहुत गोपार सूरदास जी के सुरों की जमुना में मैं और नंददास गोते लगा रहे थे मैया मैं नहीं माखन खायो मैया कब ही बढ़ेगी चोटी मैया दाव मोही बहुत खिजायो लिखने वाले सूरदास आज स्वयम हमें अपने पद गाकर सुना रहे थे शाम सुन्दर की भक्ती ने सूरदास जी को ऐसी द्रिष्टी प्रधान की थी के जो हम आख वाले भी नहीं देख पाते थे गाते गाते सूरदास जी रुख गए कहने लगे तुलसी भईया सुनना था आप से और मैं ही गाने लगा आप कुछ सुनाईए मैंने कहा बाबा जीवन में जब कभी मेरा मन भटका तब आपके ही एक भजन ने मुझे डगर दिखाई वही सुनाता हो मेरो मन अनत कहां सुख पावे मेरो मन अनत कहां सुख पावे मेरो मन अनत कहां सुख पावे जैसे उड़ी जाहाज को पंची जैसे उड़ी जैसे उड़ी जैसे उड़ी जैसे उड़ी जाहाज को पंची फिर जाहाज पे आवे मेरो मन अनत कहां सुख पावे मेरो मन अनत कहां सुख पावे जैसे उड़ी जाहाज को पंची फिर जाहाज पे आवे सोचा कि जहां इतने स्थानों का प्रवास हुआ क्यों न अपनी जन्म भूमी भी चले चले मैं चल पड़ा उस गाओं को जहां से जनमते ही निशकासन मिला था इस बार पहुँचा तो राजा भगत मिला अहिरों का राजा था मेरी ही उमर का रहा होगा उसने अपने मोह पाश में बांध लिया वही पर बसा दिया हमको एक कुटिया भी बनवा दी बाबा नरहरी दास का शिश्य था सो कथा वाचक बन गया जयोतिश विद्या की कीरती फैली तो आसपास के सारे गाउं से जनम पत्रिकाएं आने लगी सांस लेने की फुरसत ना रही राम जी की आशिरवाद और गुरु कृपा से मिली जयोतिश विद्या का प्रसाद मिलने लगा एक दिन राजा आया कहने लगा तुलसी भाईया अब तो भावजाई को ले आओ तो यी कुटिया में लच्मी जी का बास हो मैंने कहा अरे काहे ब्रह्मचारी का सुख छीनत हो भाई पर बड़ा मुह लगा था राजा मनवा के ही दम लिया हमरे पिताजी के मित्र थे पंडित दीन बंधु पाठक उनकी सुकन्या रत्नावली के साथ हमार विवाह हुई गया बर कुवरी करतल जोरी साखो चारू दो कुल गुरा करें भयो पानी गहानू बिलो की बिधी सुरमनू जमुनी आनंद भरें कुवरु कुवरी कल भावरी देहिं नयन लाभु सब साधर लेहिं राम सीय सिर सेंदुर देहिं सुभा कही न जाती भी धिकेहिं राम जी की किरपा से हम घर गिरस्ती वाले भय जीवन के रितु चक्र में फागु नाया श्रिंगार रस की फुहार पड़ने लगी राम जी और जानकी मैया के आशिरवाद से पुत्र रत्न की प्राप्ती हुई नाम रखा तारा पती उप बिटवा और रत्ना वली के साध बड़े सुख के दिन कटे हमार मीरा बाई ने यी भजन शायद हमरे खातिर ही लिखा रहा पायो जी मैंने राम रतन धन पायो वस्तु अमोलिक दीमहारे सत्गुरु किरपा कर अपनायो पायो जी मैंने राम रतन धन पायो जनम जनम की पूंजी पायी जग में सभी खोबायो पायो जी मैंने राम रतन धन राम रतन धन राम रतन धन पायो पंडिताई करके लोडता तो बिटुहा के खेल और रतना वली के स्नेह से सारी थकान कपूर सी उण जाती रतना के हाथों गरम गरम रोटी पाता फिर सोते समय रतना हमारे माथे पे हलके हलके हाथ फिराती और हम अपनी दिंचरिया सुनाते उसको अब आप सब को इसब सिंगार रस के बाद सुने का कौनों जरुवत नहीं है ससुर राम जी बताय रहे कि आप लोग वैसे ही बहुत बिगड़ चुके हैं मुदा हमरा मूँ भी दुग्या बतियाते बतियाते आप लोग थोड़ा टहल के आईए हम भी देखते हैं मनसुखा को दुई घड़ी के बाद लोट आईएगा इहाई हम भी थोड़ा सुस्ता लेगा जैराम जी को सब्सक्राइएगा